ओम नमो भगवते रामकृष्णाय। सार्थक परिपूर्ण जीवन के लिए महत्वपूर्ण सीख स्वामी जगदात्मानंद जी महाराज जी की महान पुस्तक जीने की कला से। अध्याय दो, प्रेम की अद्भुत शक्ति। प्रेम की दुर्लभता विषय का शेष भाग यहाँ जारी है। पिता के प्रेम से वंचित एक बालिका ने अपनी मां के प्रति सहानुभूति के स्वर में कहा था, यदि मैं अपनी मां के स्थान पर होती तो अपने पति को उनके भाग्य के भरोसे छोड़कर चली गई होती। इस घटना की पृष्ठभूमि इस प्रकार है। उनका एक संभ्रांत परिवार था जिसमें रिश्तेदारों तथा सहायकों की कोई कमी नहीं थी। उनकी आर्थिक स्थिति भी बुरी ना थी, परंतु उक्त बातें सुनाने वाली बालिका के पिता शराबी थे और मद्यपान करके रात को देर से घर लौटने के बाद छोटी मोटी बातों पर अपनी पत्नी से झगड़ा तथा गाली गलौज करते और उसे मार, मारा पीटा करते थे। छोटी आयु की वह बालिका कच्ची नींद से जागकर आतंकित भाव से अपने पिता की क्रूरता और मां की पीड़ा को देखा करती थी। थोड़ी देर बाद वह भी मां के साथ रोते हुए थक कर सो जाती थी। केवल स्कूल में ही वह अपने पिता के विरुद्ध बोलने को स्वतंत्र थी। कुल मिलाकर घर के परिवेश ने एक और तो उसमें आतंक और दूसरी ओर पुरुष वर्ग के प्रति घृणा का भाव भाव भर दिया था। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि इससे उसके व्यक्तित्व पर बड़ा प्रतिकूल असर पड़ा था। मदर टेरेसा कहती हैं, सेवा के क्षेत्र में लोगों के साथ 20 वर्षों तक कार्य करने के बाद एक बात मेरे लिए स्पष्ट हो गई है। किसी व्यक्ति के लिए सबसे अपमानजनक पीड़ा का भाव है, मुझे कोई नहीं चाहता। हमने कुष्ठ रोग की दवाइयां ढूंढ ली हैं, तपेदिक का भी इलाज उपलब्ध है और बहुत से लोग चिकित्सा के बाद स्वस्थ भी हो चुके हैं। सैकड़ों अन्य लोगों रोगों की दवाइयां ढूंढी जा चुकी हैं, पर प्रेम से वंचित होने के रोग का इलाज कहाँ है? प्रेम से परिपूर्ण हृदय तथा सेवा को तत्पर हाथ ही प्रेम से वंचित होने की व्याधि को दूर कर सकते हैं। घर के बड़े बूढ़ों या संगियों के संगियों के प्रेम से वंचित होने का दुर्भाग्य झेल रहे लोगों के दुख को कौन मिटा सकता है? किसी को प्रेम भरी दृष्टि से देखने के लिए कुछ खर्च नहीं करना पड़ता। वस्तुतः हर व्यक्ति के पास प्रेम का अक्षय भंडार है। प्रेम देने वाला और प्रेम पाने वाले लोग धन्य हैं। दोनों ही सुख और संतोष की अनुभूति करते हैं। प्रेमी और प्रेम पात्र दोनों के हृदय खिल उठते हैं। परंतु यह एक विचित्र बात है कि इस सामान्य प्रेम का दान करने वाले लोग भी कम नहीं हैं। सियाराम शरणगुप्त कहते हैं, अरे प्यार का प्याला रहते भाया तो क्यों जहर तुम्हें।
इसका कारण अज्ञान और उचित प्रशिक्षण का अभाव है। सामान्य तथा सच्चे आध्यात्मिक प्रेम दोनों ही ना जानने वाला व्यक्ति भला कैसे दूसरों को प्रेम के महत्व का उपदेश दे सकता है? पर एक बात निश्चित है, सच्चे प्रेम का उदय होने पर हृदय की दुर्बलताएँ तथा अन्य सभी दुर्गुण तिरोहित हो जाते हैं और प्रेम का बंधन सुदृढ़ हो जाता है। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत Sri Ramakrishna अर्पणमस्तु।